नमस्कार, स्वागत है आपका JJN News में और आपके साथ मैं हूँ गणेश रुडकी में शनिवार की राद सादी समारो चल रहा था उसी दोरान किशी ने हर्स फाइरिंग कर दी हर्स फाइरिंग के दोरान गोली 9 साल के बच्चे को जा लगी जिससे मौके पर ही बच्चे की मौत हो गई जिसके बाद से परिवार में कोहराम मच गया साथ ही सादी की खुशिया मातम में बदल गई सूशना पर पहुँची पुलिस ने सब का पंचनामा भर्षभ को पोस्ट माटम के लिए भिजवा दिया जानकारी के मुताबिक खानपुर थाना शेत्र के लालचंद वाला गाउं के एक परिवार में साधी समारों चल रहा था देर रात किसी ने साधी समारों में हर्ष फाइरिंग कर दी जिसमें एक गोली नौ साल के रियान को जा लगी तुरंत उसे अस्पताल ले जाया गया जहां चीकित्सकों ने उसे इम्रिद खोशित कर दिया वहीं घटना की सूचना पर पहुंची खानपुर पुलिस ने सब को कबजे में लेकर पंचनामा भर पोश्ट माटम के लिए रोड की अस्पताल भिजवा दिया वहीं इस सम्मन में जानकारी देते हुए खानपुर थाना कारेप्रभारी उपेंद्र सिंग ने बताया बच्चे के शरीर पर गोली लगने का निशान मिला है प्रथम दृष्ट या बच्चे की मौद गोली लगने से हुई लग रही है फिलहाल पुलिस मामले की जाँच कर रही है फिलहाल के लिए इस खबर में इतना ही बाकी की तमाम खबरों के लिए आप देखते रही है जे जे एन नियूस धन्यवाद